Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. एक बार फिर आपके साथ Accountancy का बहुत इंपॉर्टेंट इशू जिस पर हम बात करेंगे numericals ऑफ subsidiary books. उसमें स्पेसिफिकली हमारा जो ध्यान रहेगा वो है purchase book and sales book. जब purchase book की बात होगी तो सिंपल एंड विद GST दोनों तरह की purchase book में कैसे रिकॉर्डिंग करते हैं हम, उसकी बात होगी, और साथ में purchase book से ledger posting कैसे होती है बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज पे, जिसमें purchase book और purchase account में डिफरेंस क्या है, sales book और Sales account में डिफरेंस क्या है, और थोड़ी सी बात करेंगे Trade discount और कैश डिस्काउंट के बारे में। Let's move ahead with me with today's content in this video. Yes, very important alert for all of you, इस पर ध्यान देना होगा। See the video on full screen to get maximum from content of video. Video में जो कुछ भी अगर पूरी तरह से सीखना है तो पूरी स्क्रीन पर, जो भी डिवाइस है आपके हाथ में, मोबाइल, लैपटॉप और कुछ भी हो, जब उस पर देख रहे हो तो फुल स्क्रीन करके देखे तो ज्यादा समझ आएगा और कंप्लीट समझ आएगा। साथ में जो दूसरी बात मेरी ध्यान रखना वो है see the video in complete to get complete knowledge. पूरा ज्ञान लेना है तो पूरा देखना ही होगा शुरू से लेकर एंड तक। तो Dear student, कुछ बेसिक बातें और हमारे जो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड कुछ बेसिक वीडियोस हैं, स्पेसिफिकली कैश बुक से रिलेटेड जो Numerical से रिलेटेड कंप्लीट वीडियोस हैं 824, 825, 826 पर जो इसी चैनल पर JANKARI HITT पर हैं उनको देखिए। कैश डिस्काउंट और Trade discount के बारे में अगर डिटेल जानकारी लेनी है तो ए सिक्स वीडियो है JANKARI HITT channel पर, आप उसको देखिए। सबसे पहले एक लिटिल बिट इंट्रोडक्शन करते हैं हम Trade discount और कैश डिस्काउंट के बारे में, जबकि कंप्लीट वीडियो ए सिक्स पर है। Trade discount क्या होता है? Trade discount is given on the catalogue price of goods while cash discount is given on invoice price. ध्यान रखना, catalogue price and invoice price. जो Trade discount है ना, जो कैटलॉग प्राइस होता है जिसमें जो बिजनेसमैन के पास जो उसका मैक्सिमम प्राइस एक लिस्ट बनी होती है, कैटलॉग उसी को कहते हैं, तो उस पर जो दिया जाता है डिस्काउंट उसको Trade discount कहते हैं। और जो बिल काट दिया आपने, जिस रेट पे आपने Trade discount लगाने के बाद प्राइस लगाया या बिना ट्रे-, Trade discount दिए जो प्राइस बिल पर लिखा गया, अगर उस पर डिस्काउंट दिया जाता है वो कैश डिस्काउंट है। Trade discount is granted with the aim of increasing sale in bulk quantity. अगर सेल को इंक्रीज करना है तो कस्टमर्स को ल्योर करने के लिए, अपनी तरफ खींचने के लिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग आए, सेल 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 के कॉन्सेप्ट से लेकर, तो Trade discount दिया जाता है। और कैश डिस्काउंट क्यों देते हैं? ताकि जिनसे पैसे लेने हैं वो जल्दी से कैश का भुगतान कर दे। Discount is granted to facilitate a quick payment, ताकि वो जल्दी से पेमेंट करें। क्लियर हो गई ये बात? यस।
तो सबसे पहले format of purchase book. Purchase book का फॉर्मेट जल्दी से देखते हैं। वैसे मैंने सब्सिडी बुक्स में बताया, date, particulars, inward invoice, invoice का नंबर आएगा क्योंकि जब भी परचेज करते हैं सप्लायर ने हमें एक बिल दिया होता है, वो बिल क्योंकि business में आता है सामान के साथ जिस पर सारी डिटेल लिखी होती है, तो उस बिल को हम एक तरह से क्या कहते हैं, invoice. इनवर्ड है क्योंकि आ रहा है बाहर से, इनवर्ड invoice, और अकेला invoice नंबर लिख सकते हो। Ledger folio, amount in rupees, detail और टोटल दोनों लिखेंगे। फिर रिमार्क्स कैसे लिखेंगे आगे क्वेश्चन में बताते हैं। नीचे टोटल purchase account, जो भी purchase book का टोटल होगा वो जाएगा purchase account में। समझ लगी मेरी बात? एक बात और सबसे इंपॉर्टेंट आप देख रहे होगे, purchase book में सिर्फ वही ट्रांजैक्शन आती हैं जब गुड्स ऑन क्रेडिट purchase हो, वस्तुएं हो, goods, goods in which business deals in, आप जानते हो कॉमर्स के स्टूडेंट हो, और सिर्फ credit purchase, cash purchase purchase book में नहीं आएगी, वो आती है कैश बुक में, जो दूसरी सब्सिडरी बुक है। Purchase book का परफॉर्मा ऐसे भी हो सकता है, डिपेंड्स अपॉन द ट्रांजैक्शंस। आजकल ये बहुत practical फॉर्मेट है क्योंकि GST लग चुका है। Date, particulars, invoice number, ledger folio, amount, detail और टोटल, जो इसको कॉस्ट कहते हैं, ध्यान रखना ये दैट इज कॉस्ट। कॉस्ट क्या है? जो डिटेल के बाद एक पर्टिकुलर business के साथ एक ट्रांजैक्शन के बाद अमाउंट बनेगा जो उस business, उस ट्रांजैक्शन की कॉस्ट है, लागत। नेक्स्ट, इसके अलावा इसमें GST लग रहा है तो इनपुट CGST, इनपुट SGST, इनपुट IGST जो भी लगेगा, टोटल एंड रिमार्क्स। आप जानते हो CGST एंड SGST तब लगता है जब कोई ट्रांजैक्शन इंट्रा स्टेट हो, और IGST लगता है जब इंटर स्टेट हो, एक स्टेट से दूसरी स्टेट की ओर। आप जानते हो इसके बारे में। इसके अलावा एक बात और बताऊं, जो purchase book है इसमें invoice नंबर जरूरी नहीं लेजर फोलियो के साथ हो, डेट के साथ भी हो सकता है, इट डिपेंड्स, आप कहीं भी लिख सकते हो। अगर invoice नंबर है तो हम इसमें नोट करेंगे। ये परफॉर्मा अगर GST के साथ बनाना है तो ऐसे बनेगा। इसके अलावा भी कॉलम हो सकते हैं, ट्रांजैक्शन की जरूरत पे डिपेंड करेगा। Purchase book और purchase account ये बहुत कंफ्यूज करता है बच्चों को, स्टूडेंट्स में जनरली ये कंफ्यूज हो जाता है, दोनों में फर्क क्या है। आओ देखते हैं। जो purchase book है ये सब्सिडरी बुक्स में से एक बुक है, it is a part of principal book, क्योंकि जर्नल के बाद लेजर का जो एक पार्ट है, लेजर अपने आप में एक प्रिंसिपल बुक है जो purchase account है, ध्यान रखना। बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री है purchase book, ये it is a summarised account of purchase, purchase की एक समरी है। Record only credit purchase of goods purchase book में, और purchase account में it records cash as well as credit purchase of both.
of goods, दोनों ही इसमें आते हैं, कैश और क्रेडिट Purchase जो गुड्स की हो। ध्यान रखना गुड्स की, किसमें? Purchase account में। Purchase book में सिर्फ credit purchase. Purchase book is a statement, it is a account. Purchase account क्या है? अकाउंट। स्टेटमेंट का परफॉर्मा चेंज होता रहता है जरूरत के अकॉर्डिंगली। अकाउंट का परफॉर्मा हमने देखा है फिक्स फॉर्मेट है। Record of detail transactions, yes, purchase book में डिटेल आती है ट्रांजैक्शन की, quantity, quality, rate, gross amount, net amount, सब कुछ लिखते हैं Purchase book में। जबकि Purchase account में क्या होता है आप देख रहे होगे, only net amount, net amount is recorded of each purchase. हर ट्रांजैक्शन का केवल नेट अमाउंट लिख दिया जाता है, डिटेल नहीं आती Purchase account में। Total of it posted in purchase account, purchase book का जो टोटल है वो सीधा Purchase account में पोस्टिंग करते हैं उसकी। और total of its transfer to trading account, जो Purchase account का टोटल जो बैलेंस होता है वो कहाँ जाता है? Purchase account में। ध्यान रखना, सॉरी ट्रेडिंग अकाउंट में जो फाइनल अकाउंट बनते हैं तो उसमें दिखाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में। क्लियर? तो Numerical प्रॉब्लम जो आज का मेन इशू है उसको देखते हैं। सबसे पहले पॉइंट, की पॉइंट ध्यान से मेरा सुन लो। जब भी कोई क्वेश्चन करो Numerical, हमेशा कंप्लीट क्वेश्चन पढ़ो पहले, फिर उसको करना शुरू करो ताकि कोई हिस्सा पढ़ने से ना रह जाए। 2018 जून 5th, purchase from Ratan and company Dehradun. ये सारी चीजें उससे Purchase की और ये टर्म्स एंड कंडीशन है। 20 quintal sugar rupees 1200 पर क्विंटल। क्वेश्चन अब ध्यान से यहां पढ़ो क्योंकि आगे क्वेश्चन को देखना मुश्किल होगा। जब स्क्रीन पे प्रेजेंटेशन करते हैं तो दोनों चीजों को दिखाना मुश्किल हो जाता है। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ो ताकि दिमाग में बैठे। 20 क्विंटल शुगर Purchase की है 1200 पर क्विंटल से। क्विंटल में ही शुगर है, क्विंटल में ही रेट है, ये दोनों का मिलना बड़ा जरूरी है। 40 bags rice each containing 1 quintal rupees 1500 पर क्विंटल, ये फर्क हो गया। 40 तो बैग्स हैं, रेट पर क्विंटल है, तो बैग में जितने राइस हैं उनको क्विंटल में कन्वर्ट करना होगा क्योंकि ईच कंटेनिंग 1 क्विंटल, तो ध्यान रखना एक में एक ही क्विंटल है, 40 बैग्स हैं तो साफ हो गया 40 क्विंटल राइस हो गया। 1500 का पर क्विंटल के हिसाब से trade discount 15%। Second, purchase from Bharat Bhushan and sons Delhi, 20 tins desi ghee each containing 16 kg at the rate of 120 पर केजी। यस, ये फर्क है। 20 टीन देसी घी Purchase किए, हर टीन में 16 केजी है, रेट 120 पर केजी है, तो हमें टोटल किलोग्राम निकालने पड़ेंगे, टोटल क्वांटिटी निकालनी पड़ेगी क्योंकि रेट किलोग्राम में है। एक टीन में अगर 16 किलो है तो 20 केजी, 20 टीन में कितना हो गया, 320 किलोग्राम देसी घी हो गया। तो 320 को 120 से मल्टीप्लाई करेंगे, ऐसे वैल्यू आ जाएगी। Cost 1000 litre kerosene oil rupees 6 पर लीटर, ये क्लियर है।
केरोसिन ऑयल मिट्टी का तेल खरीदा 1000 लीटर छह रुपए पर लीटर के हिसाब से, Trade discount 10%। ये दोनों क्रेडिट ट्रांजैक्शन है तो Purchase book में आएंगी। हम सिर्फ Purchase book से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस करेंगे क्योंकि क्वेश्चन है Purchase book को सीखना है हमने। Purchase from Metro Traders Mumbai, उससे ये सब कुछ खरीदा, wheat 30 quintal at the rate of 500 per quintal, gram 20 quintal at the rate of 1200 per quintal, rice 10 quintal at the rate of 1400 per quintal. ये क्वांटिटी जो यहां दी हुई है और जो रेट होता है इनका मिलना बड़ा जरूरी है, नहीं मिल रहे तो मिलाओ। जैसे ऊपर देसी घी के टीन थे, रेट किलोग्राम में था, हमने टीन को किलोग्राम में कन्वर्ट किया कि उसमें टोटल कितना किलोग्राम था, ये यूनिट का ध्यान रखना होगा। Purchased for cash from Raja Brothers Ludhiana, उससे कैश Purchase किया है, कैश ट्रांजैक्शन कभी भी Purchase book में नहीं आएगी, ये ध्यान रखना। ये अगर आती, अगर business की अकाउंटिंग एंट्रीज करें, हम सारी रिकॉर्डिंग करें, तो ये एंट्री कैश बुक में आनी थी क्योंकि कैश ट्रांजैक्शन है। अगर हम सब्सिडरी बुक्स बना रहे हैं। Bought furniture from New Furnishers Amritsar, 20 chairs at the rate of 300, 2 tables at the rate of 1600 each. ये ट्रांजैक्शन भी नहीं आएगी क्योंकि वो एक ग्रोसरी मर्चेंट लग रहा है, उसके उसने फर्नीचर Purchase किया है या दैट इज एसेट। ये एंट्री भी अगर कैश ट्रांजैक्शन है फर्नीचर की तो कैश बुक में आएगी, अदरवाइज ये जर्नल प्रॉपर में आएगी। ये ध्यान रखना, ये Purchase book में नहीं आने वाली। तो आएगी कैसे अब दिखाते हैं, सारी ट्रांजैक्शन दिमाग में रखो। यस स्टूडेंट, Purchase day book बनाई, डे बुक का मतलब प्रतिदिन का इसमें ट्रांजैक्शन होते हैं चैनोलॉजिकल। आप Purchase book भी लिख सकते हो, date, particulars, inward invoice number, inward invoice number, ledger folio, detail amount. Invoice number किसी ट्रांजैक्शन में नहीं है तो हम नहीं लिख रहे, अगर दिया होगा तो लिखेंगे। आपको याद होगा फिफ्थ जून को राम एंड कंपनी देहरादून से 20 quintal sugar at the rate of 1200 per quintal purchase की 24,000 की, 40 bags rice at the rate of 1500 per bag, क्योंकि एक क्विंटल ही था इसमें, ध्यान रखो यहाँ लिख सकते हैं 40 bags rice each having 1 quintal at the rate of 15 पर बैग नहीं था, पर क्विंटल लिख सकते हैं क्योंकि सेम ही बात थी, अब एक ही बैग में एक ही क्विंटल था, तो ये बन गई 16,000 की और टोटल अमाउंट बना 84,000। इसमें से 15% Trade discount कैलकुलेट किया, 84,000 पे जब 12% कैलकुलेट किया Trade discount वो आया 12,600। ये सारा डिटेल में लिखना है। फिर ये कंप्लीट ट्रांजैक्शन खत्म होगी। आप देख रहे होगे यहाँ पे एक लाइन लगी हुई है, एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट डिटेल में भी कंप्लीट कर दी, लेकिन अमाउंट में हम लाइन नहीं लगाएंगे। जो नेट अमाउंट बना वो 71,400 डिस्काउंट को माइनस करने के बाद। दूसरी ट्रांजैक्शन थी टेंथ जून की भारत भूषण एंड सन्स दिल्ली से 20 टीन्स देसी घी ईच कंटेनिंग 16 kg, 120 पर केजी, तो आपको बताया था 320 किलोग्राम बना था 120 पर केजी के हिसाब से 38,400। 1000 litre kerosene oil at the rate of 6 पर 6000 का बना। टोटल जो अमाउंट बना 44,400, उसमें से 10% Trade discount, जब 40,400 पे 10% Trade discount कैलकुलेट किया वो आया 4400, माइनस किया तो नेट अमाउंट बन गया 39,960। ओके, इन सबको हमने ऐड करना है, इसलिए यहाँ लाइन नहीं लगानी जो टोटल अमाउंट बन रहा है लास्ट में, ताकि टोटल Purchase पता लग सके। 14 जून को मेट्रो ट्रेडर्स मुंबई से 30 quintal wheat, 20 quintal gram, 10 quintal rice, 500 rupees, 1200 rupees and 1400 rupees पर क्विंटल रिस्पेक्टिवली इनको इस रेट में खरीदा है। अमाउंट कितना बना जब मल्टीप्लाई करके 30 को 500 से मल्टीप्लाई किया 15,000, 24,000, 14,000, इसमें Trade discount नहीं था तो टोटल अमाउंट कितना बन गया 53,000। और इन सारे अमाउंट का जब टोटल लगाया जो ग्रोस टोटल बना दैट इज 1,64,360, 1,64,360। ये जो ग्रैंड टोटल है ना भी, ये सारा का सारा याद रखो, ये ट्रांसफर हो जाता है Purchase account को। तो Purchase account अगर बनेगा तो उसमें ये ट्रांसफर हो जाएगा। ये ध्यान रखना कैसे बनेगा कैसे जाता है दिखाते हैं अभी। दो एंट्रीज और थी, एक कैश ट्रांजैक्शन थी, एक फर्नीचर की, वो purchasebook में नहीं आएगी। तो देखते हैं अब ledger posting बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। मैंने आपकी सुविधा के लिए यहाँ परचेज डे बुक बना रखी है क्योंकि जनरली स्क्रीन पे प्रॉब्लम रहती है बनाने में। ध्यान से देखो, एक तो राम एंड कंपनी का अकाउंट बनेगा क्योंकि हमने ledger posting सीखनी है। अब राम एंड कंपनी का अकाउंट बना दिया। दूसरा भारत भूषण एंड सन्स दिल्ली था तो भारत भूषण एंड सन्स का अकाउंट बना दिया। तीसरा मेट्रो ट्रेडर्स मुंबई था तो मेट्रो ट्रेडर्स का अकाउंट बना दिया। चौथा परचेज डे बुक का जो टोटल है वो Purchase account में जाता है तो Purchase account बना दिया। ledger posting ध्यान से सुनो, Purchase हमेशा डेबिट होती है तो Purchase account की डेबिट साइड पे ये एक कन्वेंशनल मेथड है ऐसे लिखने का, to sundries as per purchase book means ये Purchase हुई है 1,64,360 की टोटल, पर कहां से आई है? डिफरेंट टाइप की Purchase की, Purchase से जो purchasebook से है। सन्ड्रीज मींस बहुत सी डिफरेंट टाइप की वैरायटी ऑफ Purchase, वो एक लिखने का ढंग ये होता है उसको, लेकिन आएगा डेबिट साइड पे क्योंकि Purchase account डेबिट होता है। जो क्रेडिट Purchase किया तो क्रेडिटर्स जिन्हों से हमने Purchase की वो हमारे क्रेडिटर्स बन गए, तो क्रेडिटर्स तो क्रेडिट होएंगे ही, उनके क्रेडिट साइड पर by purchase, by purchase, by purchase and amount जो था 71,400 जो बन रहा है 39,960। एक बात ध्यान रखो, सबका अमाउंट दिखाना है, Trade discount कभी भी नहीं दिखाते प्रिंसिपल Books में, ये सिर्फ subsidiary books में होता है ताकि ध्यान में रहे किस से किस रेट में आया डिटेल दिखाने के लिए। अदरवाइज जो हमने ledger posting की उसमें कभी भी Trade discount शो नहीं कर, करते।
तो स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन और करते हैं टू मेक इट कंफर्म। अब बात करते हैं GST से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो purchasebook में कैसे करते हैं। Purchase 10 मोबाइल फोन, वाह जी वाह, मोबाइल का क्वेश्चन है, रेडी हो जाओ। वन प्लस कंपनी का 32,000 का एक from Manisha Bahl of Amritsar at a tradediscount of 10% plus freight 2000, CGST and SGST 14,000। एक कंप्लीट ट्रांजैक्शन है, तैयार हो जाओ, इसको सीखना है हर हाल में। 10% Trade discount भी देना है, फ्रेट उसको लाने का किराया भी कॉस्ट का पार्ट बनना है, ध्यान रखना। CGST और SGST fourteen fourteen percent each है, ये ट्रांजैक्शन दिमाग में रखना, हम इसको वहाँ शो कैसे करेंगे। Purchase in cash, okay cash purchase किया तो इसको दिखाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये जाएगी कैश बुक में, हम बना रहे हैं सिर्फ purchasebook। Purchasebook में क्रेडिट purchase आता है। Purchase on credit to sofa sets, okay mobile का शॉपकीपर है, सोफा सेट खरीदे हैं मनप्रीत कौर से 13,000 का ईच, तो ये भी नहीं दिखाना क्योंकि ये फर्नीचर purchase की है। Purchase 20 mobile phone OnePlus at the rate of 40,000 from Jasleen Kaur of Moga at tradediscount of 20% plus freight CGST and SGST. Yes, ये कंप्लीट ट्रांजैक्शन है, ये हम दिखाएँगे। 20 मोबाइल खरीदे हैं वन प्लस का कंपनी है, 40,000 का एक, जसलीन कौर ऑफ मोगा से Trade discount 20% है, फ्रेट और GST दिए हुए हैं 14% ईच, फ्रेट है 5,000, फ्रेट वस्तुओं को लेके आने का कैरिज का किराया होता है। नेक्स्ट है जनवरी 24, Purchase 12 मोबाइल्स, ये भी दिखाएँगे 18 जनवरी का, 24 जनवरी का भी दिखाएँगे क्योंकि ये भी क्रेडिट purchase है। Phone of Apple 75,000 from Satnam Singh of Delhi, tradediscount भी है 10% और साथ में फ्रेट एंड IGST है। ओके, आपको पता है IGST और CGST एंड SGST क्या है, इसके बारे में डिटेल मैंने 3 वीडियो डाली हैं GST के बारे में, आप उसको देख सकते हो, कंप्लीट नॉलेज वहाँ से ले सकते हो GST की जर्नल एंट्रीज के रिगार्डिंग। अब हमने बनानी है purchasebook, हम जर्नल एंट्रीज नहीं कर रहे। डेट, पर्टिकुलर्स, लेजर फोलियो, यहाँ पे हम इनवॉइस नंबर का कॉलम बना सकते हैं, मैंने बोला था ये ऑप्शनल होता है, डिपेंड्स, यहाँ इनवॉइस नंबर नहीं है तो नहीं बनाया, आप बना सकते हो, खाली छोड़ दो उसको। लेजर फोलियो, डिटेल, कॉस्ट, ये कॉलम तो सेम है, ओके, साथ में रिमार्क्स का कॉलम भी बना सकते हो आप। और बाकी कॉस्ट को बाइफिकेट करने के लिए, सारी कॉस्ट को अलग-अलग दिखाने के लिए ये पार्ट बनते हैं, cost, freight, input CGST, input SGST, input IGST and total. ये ध्यान रखना, जैसे क्वेश्चन में होगा उसके अकॉर्डिंगली ये कॉलम कम या ज्यादा हो जाते हैं। सबसे पहले 3 जनवरी को था मनीष बहल अमृतसर से 10 मोबाइल वन प्लस 32,000 का एक, 3,20,000 के, लेस 10% Trade discount, 32,000 Trade discount हुआ, नेट अमाउंट बना 2,88,000। फ्रेट उस पे दिया था।
टू थाउजेंड, ग्रोस कितना बन गया दो लाख नब्बे हजार। फिर फोर्टीन थाउजेंड हमने GST कैलकुलेट किया टू लाख नाइन्टी थाउजेंड पे, वो आया फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, चालीस हजार छह सौ सीजीएसटी, चालीस हजार छह सौ एसजीएसटी एंड ग्रोस अमाउंट कितना बना डिटेल के अकॉर्डिंगली three lakh seventy one thousand two hundred. अब इस three lakh seventy one thousand two hundred को हम बाइफ्रिकेट करेंगे, अलग अलग हिस्सों में बांट कर दिखाएंगे, क्योंकि उसमें से कॉस्ट कितनी थी दो लाख अठासी हजार, ये दिखा हुआ है, ये कॉस्ट हमने यहां ले ली, Trade discount निकालने के बाद जो वैल्यू थे that is cost. फिर freight two thousand, input CGST forty thousand six hundred, input SGST forty thousand six hundred, IGST था नहीं, तो टोटल अमाउंट कितना बना तीन लाख इकहत्तर हजार दो सौ। पहली ट्रांजेक्शन ध्यान से सीख लो, बाकी सारी उसी तरह से है। लाइन मार दी। फिर एटीन जनवरी की एंट्री आई, दो एंट्रीज नहीं आई थी क्योंकि एक कैश थी एक फर्नीचर था। जसलीन कौर मोगा से क्या परचेज किया है, ट्वेंटी मोबाइल्स फोर्टी थाउजेंड का एक, आठ लाख के हो गए। Trade discount उसमें से माइनस किया ट्वेंटी परसेंट, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड आया। ट्वेंटी परसेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, आठ लाख का बीस परसेंट, तो नेट अमाउंट बना छह लाख चालीस हजार। फ्रेट ऐड की क्योंकि ये कॉस्ट है, कॉस्ट बढ़ गई जब फ्रेट देते हैं, खर्च है five thousand, six lakh forty five thousand. CGST calculate किया फोर्टीन परसेंट, तो वो आया ninety thousand three hundred and ninety thousand three hundred. ये हमने सिक्स लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड पे कैलकुलेट किया। और उसके बाद जो CGST या SGST ऐड होने के बाद टोटल कॉस्ट कितनी बन गई आठ लाख पच्चीस हजार छह सौ। अब इस कॉस्ट को हमने बाइफ्रिकेट कर देना है, ऐसी कॉस्ट वाला कॉलम जो छह लाख चालीस हजार था उसमें ये कॉस्ट दिखा दी, freight, then CGST, SGST and total amount आठ लाख पच्चीस हजार छह सौ। इसी तरह से ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को सतनाम सिंह दिल्ली से ट्वेल्व मोबाइल फोन एप्पल के पचहत्तर हजार का एक लेस Trade discount. उसी तरह से फ्रेट भी माइनस किया, IGST ट्वेंटी एट परसेंट है, आठ लाख तेरह हजार पे ट्वेंटी एट परसेंट कैलकुलेट किया दो लाख सताईस हजार छह सौ चालीस एंड टोटल अमाउंट बना ten lakh forty thousand six hundred forty. फिर उसको बाइफ्रिकेट कर दिया, उसी तरह से कॉस्ट, फ्रेट और IGST है। उसके बाद हमने इन सारी कॉलम्स का टोटल कर दिया। ध्यान से, कॉस्ट का टोटल सतारह लाख अठतीस हजार, total freight ten thousand, one lakh thirty thousand nine hundred, one lakh thirty thousand nine hundred, two lakh twenty seven thousand six hundred forty and twenty two lakh thirty seven thousand four hundred forty. यह है ग्रोस Purchase. ये जो ग्रोस Purchase है आपको पता है कहाँ जाती है, purchase account में ट्रांसफर हो जाती है। समझ लगा भी GST का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, अगर नहीं क्लियर तो पीछे जाकर क्वेश्चन को देखें, फिर दोबारा यहां पहुंचे purchasebook में। नेक्स्ट वन, अब बात करते हैं sale book की। जल्दी जल्दी करते हैं, आसान बन गया काम। अगर purchasebook आ गई तो sale book भी आसान। Sale book में सिर्फ क्रेडिट सेल शो करते हैं, कैश सेल हो तो कैश बुक में जाएगी, जैसे purchase के बारे में बताया था। डेट पर्टिकुलर, यहाँ इनवॉइस नंबर जो होगा वो आउटवर्ड होगा, क्योंकि अब सेल कर रहा है तो business काट कर देगा इनवॉइस नंबर, जो business से बाहर जा रहा है इनवॉइस, तो उसका नाम हमने आउटवर्ड इनवॉइस नंबर रख दिया। आप इनवॉइस नंबर भी लिख सकते हो। Ledger folio amount detail total and remark, same column total sale account का जो भी टोटल आएगा वो Sale account में जाएगा sale book का।
तो स्टूडेंट सेल बुक और सेल अकाउंट में क्या डिफरेंस है? सेल बुक एक सब्सिडरी बुक है, जो सेल अकाउंट है वो प्रिंसिपल बुक है, लेजर का as a ledger it is a book of original record जो सेल बुक है, it is a summarised account of sale, क्योंकि सेल का जो सारी समरी होती है वो सेल अकाउंट में जाती है। It is a form of statement, sale book statement होती है, ये एक अकाउंट होता है जो सेल अकाउंट है। Record only credit sale, sale book में हम सिर्फ क्रेडिट सेल रिकॉर्ड करते हैं, सेल अकाउंट में दोनों कैश और क्रेडिट सेल दोनों रिकॉर्ड होती हैं। सेल बुक में डिटेल ऑफ ट्रांजैक्शंस दिखाई जाती है, gross, net amount, quality, quantity सब कुछ लिखते हैं, जबकि सेल अकाउंट में सिर्फ नेट अमाउंट दिखाया जाता है सेल का। टोटल ऑफ सेल बुक को पोस्ट करते हैं सेल अकाउंट की क्रेडिट साइड पर, जैसे purchase account में डेबिट साइड में purchasebook का टोटल करते थे, सेल बुक का टोटल सेल अकाउंट की क्रेडिट साइड, क्योंकि सेल क्या होती है क्रेडिट। सेल अकाउंट का जो सीधा अमाउंट है वो सेल बुक का तो जाता है सेल अकाउंट में, और सेल अकाउंट का जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में। क्लियर? क्वेश्चन करते हैं जी, सेल, सेल बुक बनानी है। Sold to Messrs Mahesh and sons on credit, credit sale की, इनवॉइस नंबर दिया है तो हम लिख देंगे 182। क्या सेल की है? 72 kurtas at the rate of 175 each, 45 trousers at the rate of 220 each, less 5% trade discount. याद रखना कुर्ता एंड ट्राउजर्स खरीदे हैं, 5% Trade discount, क्रेडिट सेल है तो दिखाएंगे। Sold to Deepti and company as per invoice number, फिर सेल की दीप्ति एंड कंपनी को 50 long shirts 185 each, 65 jeans at the rate of 235 each, इस पे डिस्काउंट नहीं है तो नहीं दिखाएंगे। 18 February sold to Messrs Gupta and sons for cash, जब कैश आ गया ये लेडीज सूट्स और टी शर्ट्स सेल किए, बट ये नहीं दिखाएंगे क्योंकि कैश है। ये अगर दिखाना होता, अगर हमने प्रॉपर रिकॉर्ड बनाना है तो ये जाएगा कैश बुक में क्योंकि कैश सेल है। Trade discount 5% था, अब तो इमटेरियल हो चुका है, इसका मतलब नहीं क्योंकि हमने दिखाना नहीं है सेल बुक में, हम सिर्फ सेल बुक बनाना सीख रहे हैं आज। आगे है sold 5 chairs at the rate of 50 each to Messrs Kapil and company as per invoice. 5 chair बेची हैं, है तो क्रेडिट पर चेयर है भी, उसका शर्ट्स का, कुर्ता, जीन्स, तो वो गारमेंट्स का मार्चेंट है, तो चेयर बेची है, फर्नीचर सेल किया है, ये जर्नल प्रॉपर में जाएगा या कैश बुक में, अगर कैश सेल होती तो हम सेल बुक में इसको नहीं दिखाएंगे। तो सेल बुक का परफॉर्मा, डेट, इनवॉइस नंबर मैंने बताया था, इसको लेजर फोलियो के साथ भी बना सकते हो यहाँ पर और यहाँ भी, ठीक है। Particulars, ledger folio, detail and amount. सबसे पहले फर्स्ट फेब, इनवॉइस नंबर 182। सबसे पहले ध्यान रखना, चाहे सेल बुक हो या purchasebook, उसका पूरी फर्म का नाम लिखते हैं, उसके बाद उसने जो पर-, चीजें परचेज या सेल की होती हैं उसकी डिटेल लिखते हैं। ये दोनों में ध्यान रखना, चाहे purchasebook है या सेल। जैसे यहाँ क्या है 72 kurta at the rate of 175 each 12,600 की, 65 trousers at the rate of 225 each 10,125 की, टोटल कितना बन गया 22,725।
5% Trade discount कैलकुलेट किया 22,725 पे, जब 5% कैलकुलेट किया वो आया 1,136। टोटल अमाउंट कितना बन गया, क्योंकि Trade discount लेस करते हैं तो 21,589। ओके, उसके बाद टोटल के बाद मैंने बोला लाइन नहीं डालनी, यहां हम लाइन डाल सकते हैं कि एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुकी है। 5 फेब की एंट्री थी, दो सौ बयासी इनवॉइस नंबर था, message Deepti and company, 50 long shirts, 65 jeans, एक 185 की एक थी, जो जीन्स थी 235 की एक थी। अमाउंट कितना बना डिटेल में 9250 एंड 15,275। टोटल अमाउंट कितना बना 24,525, 24,525। Trade discount नहीं था तो नहीं दिखाया। उसके बाद एक ट्रांजैक्शन कैश थी, एक फर्नीचर सेल किया था चेयर थी, तो वो हम सेल बुक में नहीं दिखाते, सिर्फ क्रेडिट सेल दिखाते हैं। क्रेडिट Purchase purchase book में, क्रेडिट सेल sales book में। अगर कैश सेल हो या कैश Purchase हो कैश बुक में जाती है अगर हम सब्सिडरी बुक्स बना रहे हैं। और जो ट्रांजैक्शन इसके अलावा हो वो जनरल प्रॉपर में जाती है जब हम सब्सिडरी बुक्स बनाते हैं। तो टोटल सेल कितनी बन गई, जितनी सेल बनी 46,114, 46,114। अगर हम ledger posting करते तो उसी तरह से ये किस में जानी थी, Sales account में। दोनों ट्रांजैक्शन के बारे में मैंने लिख दिया, हम ऐसे एग्जाम में लिख सकते हैं जो ट्रांजैक्शन नहीं दिखाई, क्योंकि हमने सेल बुक में सिर्फ क्रेडिट सेल शो करते हैं। जो हमने मैसेज गुप्ता एंड सन से कैश शो किया था will not recorded in cash sale book, sale book में नहीं आएगी। दूसरा गुड्स मींस वो गुड्स होती हैं in which business deals in, तो business तो कपड़ों का व्यापारी है भाई, उसने चेयर्स सेल की थी तो वो नहीं आएगी सेल बुक में। ऐसे हम नोट लिख सकते हैं। क्लियर हो गया अभी? आराम से सोचो इसको, ये समझ आना बहुत जरूरी है। तो dear students, I think the whole concept is quite clear, it's very interesting, थोड़ा लेंथी है बट एक ही वीडियो में बहुत कुछ है। वीडियो के उस हिस्से में जाएं जो क्लियर नहीं है दोबारा से देखें, नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दें। इस चैनल पे बहुत सी वीडियोस हैं regarding commerce subjects as accountancy, economics, fundamentals of e business, business, specially motivational videos too are here on this channel. Myself Hit Abhilashi Sharma will be here again with lot of more videos. जो पहले हैं उनको देखिए, बहुत सी जो आने वाली हैं उनको भी देखते रहिए। तब तक थैंक यू वेरी मच।